Hello, welcome to health with doctor Gray. आप लोग कैसे हैं? ठीक हैं?
क्या आपने अपना थंबनेल देखा है क्या?
जी हाँ भाई रेजिडेंट डॉक्टर, ये मैंने ही बनाया है थंबनेल।
ये तो पूरा का पूरा क्लिप बेट लग रहा है।
जी हाँ रेजिडेंट डॉक्टर, ये एक रियल स्टोरी है। करीब पाँच साल पहले मैं जब इमरजेंसी ड्यूटी कर रहा था तो हमारी इमरजेंसी में एक यंग लड़का आया जिसको सीजर्स आ रहे थे, यानी झटके आ रहे थे। हमने जब उसका सीटी स्कैन करा तो हम लोग शॉक्ड हो गए क्योंकि उसकी ब्रेन में tapeworm के खूब सारे अंडे मिले, तीस से चालीस। हमने जैसे तैसे करके उसको सीजर को तो कंट्रोल कर लिया, यानी झटके को कंट्रोल कर लिया, लेकिन हम उसकी शादी नहीं बचा पाए। So sad.
Sir बहुत इमोशनल कहानी सुना दी थी तुसी, मैनू उदास कर दिता।
शायद इस इंसिडेंट को सुन के आपके दिमाग का आइंस्टाइन जाग गया होगा और अब आप चाहते होंगे कि मैं आपको और बताऊं इंसानी शरीर के कीड़ों के बारे में। अगर आप इंसानी शरीर में रहने वाले कीड़ों के बारे में जानना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही जगह आए हैं। तो let's sign in with health with doctor Gray and let's get started. इंसान के अंदर रहने वाले कीड़े तो बहुत हैं, लेकिन आज हम उन कीड़ों के बारे में फोकस करेंगे जो इंडिया में बहुत कॉमन है। सबसे पहले आता है roundworm. नॉर्थ इंडिया में बहुत कॉमन है। ये क्यूट दिखता है लेकिन बहुत परेशान करता है। तीस सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है ये और पाँच मिलीमीटर तक इसकी मोटाई हो सकती है। एक इंसान के पेट में पाँच सौ से हज़ार तक कीड़े मिल सकते हैं। एक दिन में जो roundworm की मादा होती है वो दो लाख अंडे तक दे सकती है। ये अंडे बहुत ही रेजिस्टेंट होते हैं, यानी स्टूल में निकलने के बाद सालों तक बिना किसी भी ज़रूरत के ज़मीन पर रह सकते हैं। खेल तब शुरू होता है जब इंसान इन अंडों को प्रदूषित पानी या गंदे खाने में खा लेता है। अंडे छोटी आंत में हैच करते हैं और उसमें से लार्वा निकल जाता है। लार्वा छोटी आंत में छेद करता है और खून में चला जाता है, वहाँ से वो लीवर तक पहुँच जाता है। लीवर से ये लंग तक का सफ़र तय करता है और बड़े मज़े से दस से चौदह दिन तक वहाँ रहकर बड़ा हो जाता है। फिर वो रेंग कर गले तक पहुँचता है, जहाँ इंसान इसको दोबारा से निगल लेता है। आंत में अब वो पूरा बड़ा हो चुका होता है और अंडे देने के लिए हो जाता है तैयार। और मादा प्रतिदिन खूब सारे अंडे देती है। जब आपका खाना पेट में जाता है तो roundworm इस खाने में से न्यूट्रिशन चुरा लेता है, तो बच्चे जो हैं वो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी के शिकार भी हो सकते हैं जिनके पेट में ये कीड़े हों। और लंग एलर्जी या लंग्स में प्रॉब्लम भी करा सकता है, क्योंकि ये लंग में भी जाके कुछ दिन रहता है और वहाँ बड़ा होता है। उसके बाद जैसा मैंने आपको से डिस्कस किया, ये वहाँ से फिर दोबारा निकल लिया जाता है, तो ये इस तरीके की प्रॉब्लम भी कर सकता है।
अब आता है hookworm. खून पीने वाले hookworm का फेस बिल्कुल हॉलीवुड मूवीज़ के किसी खतरनाक बीस्ट जैसा है। एक सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है, यानी roundworm से काफ़ी छोटे होते हैं hookworm. एक इंसान के पेट में दो से तीन सौ तक हो सकते हैं ये। एक दिन में hookworm की जो मादा होती है बीस हज़ार तक अंडे दे सकती है, जो मिट्टी में लार्वा बन जाते हैं और कुछ हफ्तों से कुछ महीनों तक उसी मिट्टी पर ज़िंदा रहते हैं। hookworm का खेल तब शुरू होता है जब इंसान नंगे पांव चलता है और मिट्टी में मौजूद लार्वा स्किन के अंदर घुसकर ब्लड स्ट्रीम तक पहुंच जाते हैं। ब्लड स्ट्रीम से लंग्स तक पहुंचता है ये लार्वा और फिर रेंग कर गले तक पहुंचता है, जहां उसे निगल लिया जाता है और hookworm लार्वा पहुंच जाता है छोटी आंत में, जहां वो बड़ा एडल्ट वर्म बन जाता है। छोटी आंत में hookworm अपने मुंह से चिपक कर खून पीने लग जाता है। जब लार्वा स्किन में घुसता है तो ग्राउंड इच करवाता है, जिसमें पैर में रैश हो जाता है। अगर hookworm की संख्या आंत में कम यानी कम तादाद में होती है तो पेट में दर्द हो सकता है, डायरिया, थकान जैसी परेशानी होती है। लेकिन अगर उसकी तादाद ज़्यादा हो hookworm की पेट में तो आयरन डेफिशिएंसी, एनीमिया, खून की कमी हो गई, मैल न्यूट्रिशन और एडवांस केसेस में हार्ट फेलियर भी करा सकता है। hookworm लंग से होकर आंत में जाता है तो लंग प्रॉब्लम जैसे खांसी और सांस की प्रॉब्लम भी करा सकता है। तो आप लोग अपनी मम्मी की बात मानिए और चप्पलें पहना करिए, जिससे पैरों में hookworm रास्ता बना के आपके पेट तक ना पहुंच जाए। अब बारी है tapeworm की। जिस मरीज़ की मैं इंट्रोडक्शन में बात कर रहा था और जिसकी अगले दिन शादी होने वाली थी, उसके दिमाग में जो कीड़ों के अंडे मिले थे वो tapeworm के ही थे। ये चार प्रकार के होते हैं, pork tapeworm, beef tapeworm, fish tapeworm, hydatid tapeworm. हम बात करेंगे पोर्क और बीफ tapeworm की। ये tapeworm बहुत ही लंबे हो सकते हैं, कुछ तो दस मीटर यानी थर्टी थ्री फीट्स तक लंबे होते हैं। tapeworm की कोई मादा या नर वर्म नहीं होता, मतलब मेल और फीमेल नहीं होता। इसका शरीर कई हिस्सों में बटा होता है जिसको हम प्रोग्लॉटिड्स कहते हैं। इन प्रोग्लॉटिड्स में नर और मादा हिस्से यानी दोनों पार्ट होते हैं, नर पार्ट और मादा पार्ट, एक ही वर्म के प्रोग्लॉटिड में, यानी ये खुद को ही प्रेग्नेंट कर सक देता है। इसके सर को स्कोलिक्स कहते हैं, जिस पर हुक्स लगे होते हैं, जिससे ये आंत को पकड़ लेता है और चिपक जाता है। इस वर्म के प्रोग्लॉटिड यानी कई हिस्सों में से एक हिस्सा फर्टिलाइज होकर अंडे बनाता है। जब वो फटता है तो स्टूल में अंडे मिक्स होकर आंत से बाहर निकल जाते हैं। यहाँ से पिग्स या कैटल इनको खा लेते हैं और ये इनकी मसल्स में जाके लार्वल सिस्ट बना लेता है। अब होता है असली खेल शुरू। इंसान ऐसे जानवरों को ठीक से नहीं पकाकर उनका मीट अगर खाता है तो आगे की कहानी शुरू हो जाती है।
जो लार्वल सिस्ट खाने के दौरान पेट में गया वो आंत पर पहुंचता है और एडल्ट वर्म बन जाता है, जहां वो अपनी बॉडी में प्रोग्लॉटिड्स ऐड करता रहता है और बड़ा होता रहता है। अगर पुअर हाइजीन की वजह से आदमी इन अंडों को दोबारा खा लेता है या कॉन्टामिनेटेड वाटर को पी लेता है तो एग्स आंत में हैच हो जाते हैं और निकलता है ऑन्कोस्फेयर नामक लार्वा, और वह आंत में छेद यानी पेनिट्रेट करके ब्लड स्ट्रीम तक पहुंच जाता है। ब्लड स्ट्रीम से ये लार्वा दिमाग पर पहुंच जाता है या मसल्स में चला जाता है और ब्रेन में nurocysticercosis करा देता है, जिसकी वजह से झटके, सरदर्द और नसों की कमज़ोरी या दिमाग में पानी भी भर सकता है। तो ये बहुत ही ख़तरनाक होता है। अब बारी आती है ऐसे वर्म की जो दुनिया में हर जगह पाया जाता है, वो है pinworm. Pinworm करीब एक सेंटीमीटर लंबे होते हैं। यह स्कूल के बच्चों में कॉमन है। अनहाइजीनिक फूड से इसके अंडे पहुंच जाते हैं आंत में। आंत में ये अंडे फूट जाते हैं और इनमें से वर्म निकलता है जो बड़े मज़े से रहता है। यहाँ पर बड़ी आंत में नर और मादा दोनों रहते हैं जो वहाँ पर मेट करते हैं। मेट करने के बाद नर मर जाता है, मादा अंडे देने के लिए तैयार हो जाती है और रोज़ रात में बड़ी आंत से लैट्रिन के रास्ते से बाहर आ जाती है और डांस करते करते हज़ारों अंडे देती है। और इंसान अपने मल द्वार को खुजला खुजला कर परेशान हो जाता है और इसी दौरान इस अंडे को अपने हाथ में लगा लगता है और हाइजीन का ख्याल अगर नहीं रखेगा तो अनर्थ हो जाता है। आप समझ गए होंगे। ये वीडियो बहुत लंबा हो रहा है तो हम अपने डिस्कशन को यहीं होल्ड करते हैं। तो देखा आपने कितने सारे parasites होते हैं। हमने तो सिर्फ वो पैरासाइट डिस्कस किए हैं जो अभी हमारे लिए कॉमन है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे parasites होते हैं। जैसे कुछ तो आँखों में चले जाते हैं जिनको लोआ लोआ वर्म्स कहते हैं। इसके अलावा कुछ गिनी वर्म्स होते हैं जो स्किन के अंदर रहते हैं। और भी बहुत सारे वर्म्स हैं। अगर आप और वर्म्स के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट करिए। एक और वीडियो पूरा का पूरा डेडिकेटेड वीडियो बनाना पड़ेगा और फिर हम दोबारा डिस्कशन कर सकते हैं parasites के बारे में। Till then take care, signing out, health with doctor Gray.
ऐसे ही इंफॉर्मेटिव कंटेंट के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें।